सोशल मीडिया पर पोस्ट करने से पहले अब हमें दो बार सोचना होगा आपने ठीक सुना जहां पर कि पहले कुछ भी सोशल मीडिया पर डालने से पहले हम लोग नहीं सोचते थे आरार स्वेन उनके द्वारा ये कहा गया है कि social media पे चाहे कोई भी social media platform हो वहाँ पर hate comments या anti nationalist comments जो है वो tolerate नहीं किये जाएंगे जहाँ पर की लोगों की sentiments को hurt करने के लिए काफी बार इस तरीके के कुछ post डाले जाते थे कुछ ऐसे comments डाले जाते थे social media के platforms पर लेकिन अब वो नहीं हो पाएगा जहाँ पर की strict action जमकुश्मीर पुलीस और यहां की security agencies है उनके द्वारा लिया जाएगा और ऐसे लोगों को filter किया जाएगा जो की यहाँ पर social media पर hate comments फिलाने का काम करते है और इसके खिलाफ जो है जो है जो लोग social media पर hate फिलाने का काम या फिर anti nationalist comments या फिर कुछ गलत डाल का प्रियास करेंगे उनके खिलाफ CRPC यानि की criminal penal code की section 144 के तहत उनके खिलाफ कारवाई की जाएगी जहां पर पहले एक order निकाला गया था जेकी यूटे administration द्वारा की जो government employees है government employees जो है वो government की कोई भी जो यहां पर schemes निकाली जाती है यह government की policies के against कुछ भी social media पर post नहीं कर सक सकते उसी के चलते अब एक और order निकाला गया है कि कोई भी व्यक्ति social media पर hate comments नहीं फिला सकता और क्यूंकि social media का जमाना है और लगातार social media पे जो users हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं चाहिए वो चोटे बच्चे हैं या फिर वो बुज़ूर्ग कोई भी age group के लोग ज जरा रहे हैं इसी के चलते काफी ऐसी चीज़े देखने को मिल रहे हैं जिससे कि लोगों की sentiments को hurt होता है और इसी के चलते एक बड़ा order यह निकाला गया है कि अब social media पे post करने से पहले कुछ भी post करने से पहले हमें दो बार सोचना होगा और वहीं इसी के चलते अब DM याने क कि district magistrates और concerned जो district हैं उनके जो DCs हैं उनको भी order दिया गया है खासतोर पर कश्मीर वैली के जितने भी DMs हैं जितने भी DCs हैं उनको यह कहा गया है कि concerned जो उनके districts हैं वहाँ पर कुछ लोगों को filter किया जाए जो कि लगातार social media पे hateful आने का काम करते हैं और कुछ गलत comments जो हैं और जो वहाँ के DMs हैं याने कि जो DCs हैं district magistrates हैं उनके द्वारा लगातार अब यह प्रयास किया जा रहा है कि हर एक इनसान के social media accounts पे चेक रखा जाए cyber cell की मदद से filter किया जाएगा लोगों को जो कि लगातार social media पे hateful आने का काम करते हैं और district administration को यह कहा गया है कि लगातार यह चेक रखा जाएसे लोगों पे जो कि लगातार government की policies को उनके against उनके खिलाफ negative चीज़े यहां आप social media पर डालते हैं जिससे कि लोगों की sentiments hurt होते हैं और लोग कोई भी बड़ा कदम उठाने के लिए मजबूर हो जाते हैं